Welcome, good morning all dear student. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. आज के क्लास में हम लेके आए हुए हैं, ये देख रहे हैं आपके पास है रूट और वन प्लस थ्री है, तो इसको सॉल्यूशन कैसे करेंगे इसके बारे में आज हम क्लास रूट पर आधारित क्वेश्चन लेके आए हैं जो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप देख रहे हैं आपके पास आंसर क्या है, दो, चार, छः और आठ है। तो आप बताएंगे इसका सही आंसर क्या होगा। तो आप इसको बनाएंगे कैसे, ये दोनों संख्या को आपको जोड़ देना है, इसमें दो ही संख्या है तो दोनों संख्या को जोड़ेंगे तीन और एक कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहाँ पर चार लिखिए और यहाँ क्या करेंगे, दो से इसको भाग दे देंगे। दो से भाग देंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर वन आपके लिए प्यारे बच्चों आपका सही आंसर होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, आपका यहाँ पर रूट है एक प्लस तीन प्लस पाँच है, तो इसका आंसर यहाँ पर दिया हुआ है, तो आप बता सकते हैं कि सही आंसर क्या होगा। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे ध्यान दीजिए, बहुत ही शॉर्ट ट्रिक आपको बताएंगे। ये आपका देखिए एक दो तीन अंक है, एक दो तीन अंक है, तो ये अंतिम अंक आपका पाँच है और पहली संख्या कितनी है, एक है, तो पाँच और एक को जोड़ेंगे तो कितना होगा, छः हो जाएगा। तो यहाँ पर छः लिखिए और दो से क्या करेंगे, भाग दे दीजिए, आंसर कितना आ जाएगा, तीन हो जाएगा। ये आपको शॉर्ट ट्रिक है। देखिए ऑप्शन नंबर टू आपके लिए सही रहेगा। देखिए इसको बनाएंगे कैसे, देखिए अगर इसको बनाते हैं ये कितना हो गया, पाँच और तीन आठ, आठ और एक कितना हो गया, नौ हो गया। तो नौ का यदि हम वर्गमूल निकालते हैं तो कितना होता है, तीन होता है, तो ये वही तीन तो आपका आंसर हो गया। ये आपका शॉर्ट ट्रिक बताए, इस तरह से आप जल्दी से बना सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं आपके पास क्वेश्चन क्या है, देखिए रूट में है एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ है और ये देखिए आंसर आपका छः, पाँच, चार और आठ है। ये चार ऑप्शन को देखकर बताएंगे कि सही आंसर क्या होगा। तो अगर आप इसको बनाएंगे तो ऐसे वर्ग निकालते निकालते आपका काफ़ी समय लगेगा, लेकिन पहली संख्या कितना एक है तो एक लिखिए और अंतिम संख्या कितना है नौ है, नौ और एक को जोड़ दीजिए कितना हो गया दस हो गया और दो से भाग दे देंगे तो आपका आंसर कितना हो गया पाँच हो गया। ऑप्शन नंबर टू आपके लिए सही रहेगा। क्या आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है? तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो ये देख रहे हैं आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, आठ जोड़ दो और यहाँ आपका आपका रूट में पंद्रह है, तो इसको हम कैसे बनाएंगे, ये आपके पास आंसर है। तो इस आंसर को आप चुनें। तो देखें यदि आपके पास ऐसा क्वेश्चन रहे तो क्या करना है, आठ को तोड़ना है। आठ को तोड़ना क्या है, कितने बार में तोड़ना है, जो कि इसका गुणनखंड वही आवे। तो आठ को यदि हम तोड़ते हैं तो क्या इसका गुणनखंड आता है, आठ को यदि हम करते हैं कितना, देखिए यहाँ पर लिखेंगे चार जोड़ चार, चार और चार को जोड़ते हैं तो कितना होता है आठ होता है। पाँच जोड़ तीन को जोड़ते हैं तो आठ होता है, छः जोड़ दो को जोड़ते हैं तो आठ होता है। यहाँ देखिए चार और चार को जोड़े आठ, पाँच तीन को जोड़े आठ, छः और दो को जोड़े हो गया आठ, और किसी संख्या में जोड़कर ये आठ आएगा क्या, नहीं आएगा। अब बताएं कि ये दोनों संख्या को गुना करेंगे तो मेरा पंद्रह आता है, चार जो चार गुना करेंगे तो पंद्रह होगा, नहीं होगा, ये ऑप्शन को नहीं लेंगे। पाँच और तीन को गुना करेंगे तो पंद्रह हो जाएगा। तो यहाँ क्या करेंगे, ये आपका पाँच है तो यहाँ पर आप पाँच लिख लीजिए और यहाँ प्लस है तो यहाँ पर आप प्लस दीजिए, और ये तीन आपका है तो पाँच या पंद्रह होता है तो यहाँ पर तीन लिखेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, रूट लगा देंगे, यही तो आपका आंसर हो गया। तो ये देखिए root five plus root three option कहाँ है, ऑप्शन नंबर थ्री आपके लिए सही रहेगा। तो इस तरह आप बहुत शॉर्ट में आप बना सकते हैं। अब आते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब यहाँ पर देख रहे हैं रूट में आपका दस प्लस टू रूट इक्कीस है यहाँ पर, तो यह रूट इक्कीस में अभी बाहर में दो है, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपके पास चार ऑप्शन है, तो आप बताएंगे क्या होगा सही आंसर। तो यहाँ देखिए यहाँ दस है और इक्कीस है, सात और तीन को जोड़ेंगे तो दस होगा, सात तीन दस होगा, और सत्या करेंगे तो इक्कीस होगा, सात गुना तीन करेंगे तो इक्कीस होगा। आप जान रहे हैं सात और यहाँ क्या करेंगे तीन, सात और तीन को जोड़ेंगे तो दस होगा, सात और तीन को गुना करेंगे तो आपका इक्कीस होगा। तो यहाँ पर देखिए आपको क्या लिखना, सात और तीन दोनों संख्या में हमारा आ रहा है, सात तीन दस और सत्या इक्कीस आपका हो गया। तो यहाँ क्या करना है, यहाँ पर आप लिख लीजिए सात और यहाँ प्लस आपका है, यहाँ पर देखिए प्लस और ये आपका तीन है तो यहाँ लिखिए तीन और यहाँ रूट है तो आप यहाँ पर रूट लगा दीजिए। ऑप्शन नंबर कहाँ है, ये देखिए ऑप्शन नंबर वन आपके लिए सही रहेगा। क्या ये ट्रिक आपको काफ़ी अच्छा लगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह से न्यू न्यू अपडेट पाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, आपके पास रूट यहाँ लगा हुआ है एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ है और इसके पास आपके पास आंसर है, तो सही आंसर को बताएं कि सही आंसर क्या होगा। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर एक है, शुरू वाला अंक एक है, यहाँ पर एक लिखिए, यहाँ पर प्लस कीजिए और यहाँ नौ है तो यहाँ नौ पर लिखिए। अब यहाँ क्या करें, नौ और एक को जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, दस होगा। इसको क्या करेंगे, दो से भाग देना है, दो से जैसे भाग देंगे आपका पाँच आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर कहाँ है, टू आपके लिए सही रहेगा। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, आपके पास ये क्वेश्चन है और ये आपका आंसर है चार तीन छः दस। कमेंट में इसका जवाब देंगे, इसका सही आंसर क्या होगा। Thank you for watching my video.